नहीं, देखिए, जयराम रमेश जी अध्ययनशील व्यक्ति हैं, लेकिन मुझे लगता है कि नकारात्मक मानसिकता से ग्रसित हैं। हर चीज़ को राजनीतिक आईने से देखना ये कहाँ तक उचित है हमें समझ में नहीं आता है। ख़ासतौर पे अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे ऐसे होते हैं जहाँ पे सबको साथ आने की आवश्यकता होती है। हम सबको स्मरण है कि किस प्रकार से जी ट्वेंटी का भव्य महासम्मेलन दिल्ली में हुआ और लगभग 20 से अधिक राष्ट्राध्यक्ष आए, अलग-अलग मल्टीलैटरल एजेंसीज के भी अध्यक्ष आए और उन्होंने भारत की संस्कृति को अनुभव किया। इसी प्रकार से जहाँ तक पर्यावरण की बात है तो भारत की भूमिका बहुत सशक्त है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की बात हो, सीडीआरआई की बात हो, इंटरनेशनल डे ऑफ योगा की बात हो, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स की बात हो, भारत लगातार नेतृत्व करता हुआ पूरे विश्व में दिख रहा है। कांग्रेस के लोग स्वाभाविक रूप से इसको पचा नहीं पाते हैं। देखिए, कांग्रेस के साथ सबसे प्रमुख समस्या क्या है, वो इस बात को बिल्कुल ही स्वीकार नहीं कर सकते हैं कि एक सामान्य परिवार में जन्म लिया व्यक्ति, एक अति पिछड़ी जाति में जन्म लिया व्यक्ति देश को इतनी मजबूती से वैश्विक नेतृत्व की तरफ लेकर के जा रहा है। इसी से निपटने के लिए अकारण अनर्गल टिप्पणी जयराम रमेश जी करते रहते हैं, जो कि देश समझता है।
पाँच राज्यों में चुनाव है, उसमें एमपी में भी चुनाव है। जो एग्जिट पोल सर्वे रिपोर्ट आया है उसके अनुसार कमलनाथ ने अपने कार्यकर्ताओं को उत्साहित करते हुए कहा है कि आप लोग तैयार रहें, मायूस न हो, हम लोग जीत रहे हैं और मतगणना सही ढंग से करवाने में आप लोग लग जाए और मैदान में उतरे।
नहीं, देखिए, मध्य प्रदेश की जनता के हम विशेष रूप से आभारी हैं। पिछले 18-19 साल से हम वहाँ सेवा कर रहे हैं और इस बार भी हम लोग आश्वस्त हैं और आशान्वित हैं कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व पे, उनकी नीतियों पे मध्य प्रदेश की जनता पुनः भरोसा जताएगी और इसमें कोई संदेह नहीं है। उन्होंने हमारा काम देखा है, हमें परखा है। लाडली लक्ष्मी योजना हो, कृषि रोड मैप हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, हाईवे हो, रोजगार हो, एक सामान्य परिवार और पिछड़ी जाति में जन्म लिए हुए शिवराज सिंह चौहान जी ने बहुत ही मजबूती से एक सर्वसमावेशी विकास को वहाँ पे अंजाम दिया है और आने वाले 3 दिसंबर को भी यही नतीजा हमें देखने को मिलने वाला है।
कोच्चि में राहुल गांधी बोला है कि अब यह बहुत आश्चर्य की बात है, क्योंकि अगर कोई मुझसे राजनीति में मेरे 20 साल के को परिभाषित करने के लिए कहता है तो मैं एक ही जवाब दे सकता हूँ कि नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोल रहा हूँ।
नहीं, ये तो हम लोग देख ही रहे हैं कि नफरत के बाजार में उनके तथाकथित इंडिया अलायंस के जो संयोजक बनने का दावा करते हैं नीतीश कुमार जी ने बिहार विधानसभा के सदन के पटल पे हमारी माताओं बहनों के लिए क्या टिप्पणी किया।
हमने देखा किस प्रकार झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने भी नफरत के बाजार में किस प्रकार की ओछी टिप्पणी की, रंगाई पुताई करती हमारी महिलाएं। राजस्थान के उनके नेता हर रोज़ इस प्रकार से टिप्पणी करते रहते हैं। और राहुल गांधी जी से अपरिपक्वता के अलावा और किसी चीज़ की अपेक्षा नहीं की जा सकती है। इसी अपने यात्रा में थे वो और इसी केरल की धरती में जिन्होंने गौ हत्या किया था उनके साथ अब फोटो खिंचवाते हैं, उनके साथ सेल्फी खिंचवाते हैं। तो इस देश का जो आम व्यक्ति है, इस देश का जो जनमानस है, वो राहुल गांधी जी के इस दोहरे मापदंड से परिचित है। और राहुल गांधी जी बार बार इस प्रकार की स्तरहीन ओछी टिप्पणी करके अपने मानसिक संतुलन का ही परिचय लोगों को देने का काम करते हैं।
राष्ट्रीय महिला आयोग ने ट्वीट करके कहा है कि राजस्थान के बाड़मेर में हुई भयावह घटना से बेहद परेशान हूँ, जहां एक पिता ने कथित तौर पर अपनी बेटी को आग लगाकर मार डाला है। इस पर स्वतः संज्ञान लेते हुए डीजीपी को निर्देश दिया है कि आईपीसी की धारा 302 उसमें जोड़ी है।
नहीं, देखिए, राजस्थान लॉ एंड ऑर्डर की दृष्टि से पिछले पाँच वर्षों में अत्यंत ही चिंताजनक विषय का केंद्र रहा है। हमारी महिलाएं हों, माताएं बहनें हों, राजस्थान में कुछ ही दिनों पहले हमने देखा था कि दलित समाज के नौ वर्ष के बालक ने हिम्मत की थी एक मटके से पानी पीने की, उसकी संस्थागत हत्या हो जाती है। आए दिन राजस्थान में अत्याचार बढ़ रहा है और प्रदेश में कहीं ना कहीं इस प्रकार के जो तत्व हैं उनको संरक्षण मिलता है, तभी ऐसा काम होता है। ये अत्यंत ही पीड़ादायक है, अत्यंत ही दुखद है और हम स्वागत करते हैं कि राष्ट्रीय महिला आयोग ने सुओ मोटो स्वतः संज्ञान लेकर के इस मामले में कार्रवाई की पहल दिखाई है।